नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताएंगे जिसका सेवन आप करके कैसी भी शरीर की कमजोरी है उसको दूर कर सकते हैं। शरीर में हर दबी नस को खोल सकते हैं और दुबले पतले शरीर को भी हेल्दी बना सकते हैं। दोस्तों, आज जिस औषधि की हम बात कर रहे हैं, नुस्खे की बात कर रहे हैं, उसमें आपको चाहिए होगा इस तरीके से सूखा नारियल। दोस्तों, इस सूखे नारियल को हर जगह अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है। हमारे यहाँ इसको सूखा नारियल कहते हैं या फिर खोपा भी इसको बोला जाता है। तो आप देख लीजिए आपके यहाँ इसको क्या बोलते हैं। इस तरीके से आपने सूखा नारियल लेना है, इसको आपने घिस लेना है कद्दूकस की सहायता से, इस तरीके से। दोस्तों, आपने अब क्या करना है, इसमें एक चम्मच आपने गुड़ को तोड़ के डालना है, जैसा कि मैं डाल रही हूँ। इसको आप कूट कर डाल लीजिए या फिर एक डली भी इसकी ले सकते हैं गुड़ की। एक चम्मच के करीब आपने गुड़ लेना है इस तरीके से, और दो से तीन चम्मच आप सूखा नारियल ले। अब आपने चार इसमें काली मिर्च डालनी है या फिर आप चार काली मिर्च का पाउडर बनाकर भी इसमें डाल सकते हैं। और आपने लेने हैं चार बादाम इस तरीके से। आप बादाम दोस्तों भिगोकर भी डाल सकते हैं, जैसे कि आप रात भर को भिगोकर रख सकते हैं बादाम को और उसे छीलकर डाल सकते हैं, या फिर डायरेक्ट भी बादाम को डाल सकते हैं। और एक चम्मच आपने इसमें मिलाना है शहद, हनी। दोस्तों, इन सारी चीजों से ये इतना स्ट्रॉन्ग नुस्खा बनेगा जिससे आपकी कमजोरी, शरीर की कमजोरी सारी दूर हो जाएगी। दुबला पतला शरीर है वो ठीक हो जाएगा, जोड़ों का दर्द है आपको ठीक हो जाएगा, दिमाग तेज होगा। और दोस्तों, इसमें आपने एक चीज और डालनी है। आपने दोस्तों इसमें एक चुटकी दालचीनी डालनी है। यदि आप दालचीनी का सेवन नहीं करना चाहते तो दालचीनी को स्किप कर सकते हैं, लेकिन यदि आप दालचीनी इसमें डालेंगे तो ये इतना स्ट्रॉन्ग नुस्खा बन जाएगा, शरीर की सिर से लेकर पैर तक सारी बीमारियां सही हो जाएंगी। आपको जो वात पित्त कफ से जुड़ा कोई भी रोग है वो ठीक हो जाएगा और सौ साल तक आप हेल्दी जिएंगे। दोस्तों, इस नुस्खे को आपने खाना है सुबह खाली पेट। आप या तो इसको नाश्ते में ले सकते हैं, खाली पेट भी ले सकते हैं, या फिर आप इसका सेवन जैसे सुबह दूध वगैरह लेते हैं, दूध के साथ भी इस नुस्खे को खा सकते हैं चबा चबा कर। अगर आप चबा चबा कर नहीं खाना चाहते तो इसी सारे नुस्खे को मिक्स करके आप दूध में डालकर इसको खा लीजिए। बादाम को आप तोड़कर डाल सकते हैं और सारी चीजों को आप जैसे चाहे वैसे खा सकते हैं। और दोस्तों, इस नुस्खे का प्रयोग करके आपको बताते हैं कि आपकी किस किस बीमारी में ये काम करेगा। दोस्तों, यदि आपको जोड़ों का दर्द रहता है, जोड़ों का दर्द इससे ठीक हो जाएगा। जॉइंट पेन में ये काफी हेल्प करता है उसे ठीक करने में, क्योंकि इसमें सूखा नारियल है। सूखे नारियल में बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं। ये शरीर के कनेक्टिव टिश्यू को मजबूत करता है। नारियल को डाइट में शामिल करने से गठिया, ऑस्टियोपोरोसिस जैसी समस्याओं का खतरा कम हो जाता है। दोस्तों, इससे हमारी मेमोरी भी तेज होती है और इसमें बादाम है, बादाम के फायदे आप सभी को पता ही होगा। दोस्तों, इस नुस्खे का प्रयोग करके आयरन की कमी को आप दूर कर सकते हैं, इम्युनिटी को बढ़ा सकते हैं और अपनी मेमोरी को स्ट्रोंग बना सकते हैं। दोस्तों, इस नुस्खे के प्रयोग से आपके पेट से जुड़े रोग इससे ठीक हो जाएंगे। कब्ज रहती है आपको या गैस है पेट में, एसिडिटी बनती है हार्ट में या फिर पेट में एसिडिटी बनती है, वो सब सही हो जाएगी इस नुस्खे के प्रयोग से और आपकी इम्युनिटी तेज हो जाएगी। छोटी-छोटी बीमारियां आपको नहीं लगेगी। यहाँ तक कि दोस्तों ये नुस्खा लकवे में भी काम करेगा। इससे दोस्तों आप अपने वेट को भी कंट्रोल में कर सकते हैं। बादाम जैसे नट्स खाने से मेटाबॉलिज्म तेज होता है और शरीर तेजी से फैट को बर्न करता है। तो कुल मिलाकर ये औषधि आपके शरीर की सिर से लेकर पैर तक सारी बीमारियों को ठीक कर सकता है। दोस्तों, इस नुस्खे के प्रयोग से आप अपनी आंखों की रोशनी को भी तेज कर सकते हैं। जिन लोगों की आंखों की रोशनी कमजोर हो गई है या बच्चों की कमजोर हो गई है आंखें, तो उनको सही करने के लिए आप इस नुस्खे का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, गले की खराश को भी ये दूर कर देता है और जिन लोगों को सांस से संबंधित रोग है या बलगम बनती है ज्यादा गले में, तो उसको भी इससे सही कर सकते हैं। यानी कि शरीर के टॉक्सिन्स को भी आप इससे बाहर निकाल सकते हैं। और इसमें गुड़ भी है दोस्तों, गुड़ सेहत के लिए काफी फायदेमंद होता है। गुड़ में ऐसे ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो आपके शरीर के सारे दुखों को हर लेता है। गुड़ दोस्तों पाचन को ठीक बनाता है। हमारे शरीर में जब खाया पिया नहीं पचता तो यदि आप गुड़ का सेवन कर लेते हैं तो आपको इससे काफी फायदा मिलता है। कब्ज की समस्या नहीं होती, पेट से जुड़े काफी रोग इससे ठीक हो जाते हैं। और दोस्तों जो इसमें दालचीनी है वो आपके पाचन तंत्र को इतना मजबूत कर देगी कि आप पत्थर भी खा ले वो भी आपको हजम हो जाएंगे। दोस्तों दांतों में दर्द रहता है या सिर में दर्द रहता है या आपको चमड़ी के रोग हैं, ये सारी परेशानियों को ठीक कर देगी दालचीनी। और दोस्तों कुल मिलाकर इस नुस्खे का यदि आप प्रयोग करते हैं, दूध के साथ करते हैं या फिर इसको ऐसे ही खाते हैं, नुस्खे को सारी चीजें चबा चबा कर खाते हैं, तो शरीर की सारी बीमारियों को ये हर लेगा। आप 100 साल हेल्दी जिएंगे, आपको जोड़ों का दर्द नहीं होगा, आपका मोटापा नहीं बढ़ेगा, गले के रोग आपको नहीं होंगे। और दोस्तों ये नुस्खा हमारे हार्ट के लिए भी काफी हेल्दी है। हार्ट आपका स्ट्रोंग बने रहेगा, इससे खून की कमी आपकी दूर होगी और खून की ही कमी दूर नहीं होगी दोस्तों, आपका खून भी साफ होगा, आपकी बंद नसें सही हो जाएंगी, इससे आंखें तेज होंगी और चेहरे पर भी तेज आएगा, इम्युनिटी आपकी बढ़ जाएगी, कब्ज, गैस, एसिडिटी ये सब नहीं होंगे। दोस्तों जो लोग डायबिटीज से परेशान हैं, यानी जिन लोगों को डायबिटीज है, वो भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। बस वो इसमें गुड़ और शहद ना डालें या फिर थोड़ा सा गुड़ डाल सकते हैं, शहद ना डालें, क्योंकि शहद उनको फायदे की जगह नुकसान करेगा। और सारी चीजें वो ले सकते हैं दूध में डालकर। तो इस तरीके से आप इसका सेवन कर सकते हैं। 11 दिन आप इस नुस्खे का सेवन करके देखें, आपके शरीर में जो बदलाव होगा वो आप खुद हमें बताओगे कि हमारे शरीर में इतना बदलाव हुआ है। तो दोस्तों, आप भी आज से ही इस नुस्खे का सेवन शुरू करें और अपने लिए फायदा उठाएं। दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को Subscribe करें और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकन है उसे भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।